हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी को पोहे से बनने वाला बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी सा नाश्ता बना करके खिलाने वाली हूँ, जो बहुत जल्दी ही बन करके रेडी भी हो जाता है। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने लिया है 2 cup-poha, जिसे मैंने 2 से 3 पानी अच्छे तरीके से धो धो लिया था और इसको रख दिया था 10 मिनट के लिए ताकि अच्छे तरीके से फूल जाए। इधर कढ़ाई में मैंने डाल दिया है 3 चम्मच सरसों का तेल और साथ में मैं डाल दूँगी अब इसमें मूंगफली के दाने। तो ये मैंने 1 कप मूंगफली के दाने लिए हैं। अब हम इसको अच्छे तरीके से चटकने तक भुनेंगे। बहुत ज़्यादा हमें नहीं भुनना है, बस इसका छिलका हल्का हल्का उतरने लगे, बस उतना ही हमें इसको भुनना है। तो देखिए मूंगफली हमारी भुन करके तैयार हो गई है। हम इसको निकाल लेते हैं एक प्लेट में ठंडा होने के लिए। वापस से उसी कढ़ाई में हम डाल देंगे 1/4 चम्मच जीरा। जीरा जब थोड़ा सा तड़क जाए तो यहाँ पे मैंने 3 मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं। इसको मैंने इस तरीके से पतले पतले स्लाइसों में कट कर लिया है। साथ में लिया है मैंने हरी मिर्च, इसको भी मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है। अब अच्छे से इसको हम चला लेंगे और इसे हमें तब तक भुनना है कि जब तक कि देखिए इसका कलर चेंज ना हो जाए। तो ये देखिए प्याज का कलर अच्छे से चेंज हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे आलू। तो ये आलू को मैंने इस तरीके से थोड़ा मोटा और थोड़ा लंबे लंबे पीसों में कट किया है। इनको भी हम डाल करके अच्छे से चला लेंगे। थोड़ी देर चलाने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक। तो यहाँ पे मैंने 1/4 चम्मच नमक का इस्तेमाल किया है। नमक हमें कम ही डालना है, बाकी नमक का इस्तेमाल हम आगे करेंगे। अब हम इसको चला करके ढक करके रख देते हैं थोड़ी देर के लिए पकने के लिए। तो गैस के फ्लेम को लो टू मीडियम करके हम इसको पकाएंगे। तो ये देखिए आलू हमारे अच्छे तरीके से पक गए हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे मटर के दाने। तो यहाँ पे मैंने 1.5 कप मटर के दाने लिए हैं। ये एकदम फ्रेश मटर है। अगर आपके पास फ्रेश ना हो तो आप फ्रोज़न मटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसको भी डाल करके हम थोड़ा सा चला लेंगे अच्छे तरीके से। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 टमाटर। तो ये टमाटर है जिसके मैंने गूदे निकाल दिए हैं और यहाँ पे 4 काजू और 4 बादाम लिए हैं। 15 से 20 मैंने किशमिश के दाने लिए हैं। अगर आपके पास dry fruits नहीं है तो आप ड्राई फ्रूट को स्किप भी कर सकते हैं। सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। अब इसको हम ढक करके लगभग 5 मिनट के रख देंगे अच्छे तरीके से पकने के लिए। तो 5 मिनट हो गए हैं और हमारे मटर भी अच्छे तरीके से अब पक गए हैं और टमाटर भी अच्छे तरीके से गल गए हैं। तो सारी चीज़ों को एक बार अच्छे तरीके से हम चला लेते हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर और यहाँ पे मैंने स्वाद के अनुसार 1 चम्मच नमक लिया है। नमक आप अपने हिसाब से कम और ज़्यादा भी कर सकते हैं। इनको भी एक बार अच्छे तरीके से हम मिक्स कर देते हैं। इनको मिक्स करने के बाद अब जो ये पोहा हमने रखा था इसको हम इसमें डाल देंगे और डालने के बाद अब हम इसको अच्छे तरीके से चलाएंगे। एकदम ऊपर से नीचे अच्छे तरीके से चलाते हुए हम इसको इसमें मिक्स करेंगे।
तो इसे हमें लगातार ही चलाते रहना है क्योंकि पोहा जो है वो तले में चिपकने लगता है। तो मिक्स करने के बाद हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच नम चीनी और साथ में यहाँ पे मैंने लिया है एक चम्मच देसी घी। दोनों चीज़ों को डाल करके हम अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। अगर आपको चीनी खाना पसंद नहीं है तो आप चीनी को भी स्किप कर सकते हैं, बिना चीनी के भी अच्छा लगता है। तो देखिए इन दोनों चीज़ों को हमने मिक्स कर दिया है। अब यहाँ पे मैंने आधा नींबू लिया है जिसका रस मैं इसमें डाल दे रही हूँ। रस डालने के बाद भी हम इसको अच्छे तरीके से चला लेंगे ऊपर से नीचे, ताकि ये नींबू का रस सारे पोहे में अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए। तो ये देखिए हमने इसको अच्छे तरीके से चला लिया है। अब हम इसको ढक करके रख देंगे लगभग आधा मिनट के लिए इसी तरीके से पकने के लिए। गैस के फ्लेम को लो कर देंगे। तो आधे मिनट बाद हम इसको चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए ये अच्छे तरीके से एकदम पक गया है। तो पोहे तो आपने बहुत बनाए होंगे, लेकिन एक बार मेरे कहने से आप मेरे तरीके से ये पोहे की रेसिपी बना करके अपने घर में मेहमानों को खिला दीजिए। उनको इतना पसंद आएगा ना कि वो आपसे इसकी रेसिपी ज़रूर पूछेंगे कि आपने इसको कैसे बनाया है। तो चलिए हम इसको सर्व कर लेते हैं। तो आप इसे कब ट्राई कर रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऊपर से हरे धनिया की garnishing कर देते हैं थोड़ा सा। इसके बाद हम इसके ऊपर मूंगफली के दाने डाल देते हैं। तो एक बार आप भी इस तरीके से ज़रूर ट्राई करिएगा और आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और अगर ना लगी हो तो डिसलाइक भी कर सकते हैं, पर कर ज़रूर दीजिएगा। इससे हमें पता चलता है कि आपको हमारी वीडियो कैसी लग रही है। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।